Bihar के Navada में बुधवार की शाम को दलितों की बस्ती के 80 घरों में आग लगा दी गई। कुछ दबंगों ने दलित बस्ती को घेर कर घरों को आग के हवाले कर दिया। माना जा रहा है कि जमीनी विवाद के चलते इस घटना को अंजाम दिया गया। इस मामले में पुलिस अब तक 10 लोगों को गिरफ्तार कर चुकी है। वहीं बचे हुए आरोपियों की तलाश में पुलिस जुटी हुई है। दलित बस्ती के ग्रामीणों ने इस मामले की जानकारी देते हुए बताया कि बुधवार को लगभग 100 की संख्या में दबंग इनकी बस्ती में घुस गए। इसके बाद इन्होंने बस्ती में फायरिंग शुरू कर दी, जिसके बाद लोगों में दहशत मच गई। इस दौरान दबंगों ने करीब 50 राउंड फायरिंग करके 80 घरों में आग लगा दी। अपने आप को बचाने के लिए लोग इधर उधर भागने और छिपते रहे। जैसे ही इस घटना की जानकारी पुलिस को मिली, स्थानीय अधिकारी मौके पर पहुंचे। मामले की नजाकत को देखते हुए डीएम और एसपी भी मौके पर पहुंचे। जमीनी विवाद के चलते लगाई आग। पुलिस के मुताबिक ये मामला जमीन विवाद से जुड़ा है। एक पक्ष यहाँ रहता है और दूसरा पक्ष इस जमीन पर अपना दावा करता आ रहा है, लेकिन यह जमीन bihar सरकार की है। फिलहाल मामले में आगे की जांच की जा रही है। दबंगों द्वारा आग लगाए जाने की घटना के बाद सियासत गर्मा चुकी है। राज्य में कानून व्यवस्था को लेकर राजनीतिक हंगामा हुआ है। इस मामले को लेकर bihar की नीतीश सरकार और एनडीए सरकार पर विपक्षी पार्टियां हमलावर हो चुकी हैं। बसपा सुप्रीमो mayawati और कांग्रेस के Mallika Arjun Kharge, Priyanka Gandhi और Chandra Shekhar आजाद समेत अन्य विपक्षी नेताओं ने इस घटना की घोर निंदा करते हुए bihar सरकार को आड़े हाथों लिया है। Chandra Shekhar आजाद ने भी इस घटना पर प्रतिक्रिया दी है। इन्होंने bihar सरकार और प्रशासन की निष्क्रियता पर नाराजगी जताई और पीड़ितों को न्याय दिलाने की मांग की। आजाद ने कहा कि इस घटना जातीय और सामाजिक असमानताओं का एक खतरनाक उदाहरण है और इसे रोकने के लिए सरकार को ठोस और प्रभावी कदम उठाने चाहिए। इन्होंने हिंसा के दोषियों के खिलाफ कठोर कार्रवाई की आवश्यकता पर जोर दिया और पीड़ितों को उचित सहायता और सुरक्षा देने की अपील की। दलितों के घर फूंके जाने पर भड़की mayawati. इन्होंने कहा, दबंगों द्वारा दलितों के 80 घर जलाने की घटना पर बीएसपी प्रमुख mayawati ने भी अपनी चिंता व्यक्त की। इन्होंने इस घटना को दुखद और गंभीर बताया और सरकार से जिम्मेदार लोगों के खिलाफ सख्त कानूनी कार्रवाई करने का आग्रह किया। mayawati ने प्रभावित परिवारों को इनके पुनर्वास के लिए वित्तीय सहायता प्रदान करने की बात की।